पेरानाइड स्कीजोफ्रेणिया इरेक्टाइल डिस्फंक्शन और प्रीमेचर एकुलेशन इसके बारे में तुगेधर एक केस्टेडी है उसके बारे में आज आपसे बातचीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेक्स रोग व्यसन मुक्ति सम्मोहन तद्ने हूँ महराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ अबरात ने अपने पति को मेरे पास मेलाया कफी जगा गुंफिर के आये और बोल रहे थे इनको प्रॉब्लम में वह है कि इनको ऐसा लगता है और उनका विश्वास भी है कि मेरे पत्नी कि है मतलब वह जो लेड़ी बो रही थी कि मेरे और कोई किसी के साथ में संबंद ऐस फिर पर इसको पूछा भी चालू कब से है यह पुलेद कमसे कम दो साल हो गए चालू है उनने कहीं दबाई भी लिया था और दबँय लेके फायदा भी ने हुआ फिर जब मैंने और थोड़ा सा डिक किया थोड़ा सा पूछा और तो यह शुरुवात कहां से हुई क्या हुआ तो फिर ऐसा मालूम पड़ा कि इसको प्रिमेच्री गालीक्षे मतलब शिख रबतन की बिमारी मतलब शिख़फबता एकड़ दो बार शिख़फबता होगया। कुछ कारण की बज़े से टेंचन था जलो या जल्दी करने की इच्छा थी जलदी जल्डी को श्बी ओंद शिकर कतन हो गया, कि अभी शिकर कतन हो गया वाइप का समाधन ने हुआ तो मैं उसके काबिल नहीं हो, दूसरे बार जब उसने ट्राय किया तो उसको इरेक्शन ही नहीं हो, मतलब लिंग में कठोर दया ही नहीं, जितने कठोर दया ही उससे वो थोड़ा बहुत कर सका, और फिर वाइफ ने उसको बोला कि क्या हो गया तुमको समझ में नहीं आ रहा, ऐसा क्यूं कर रहे हैं वगर दिपित कर देते हो, और दिपित करने के बाद में फिर आप सेक्स करते हैं और इसलिए उसने वो तैरी नहीं होई सेक्स करने के लिए, फिर उसका दिमाग ठनक गया, उसको यह लगा कि वही मैं ऐसा हूँ ठीक है, मगर यह क्यों नहीं बोल रही है, इसका कहीं बाहर से इसलिए मैं नहीं बोल रही है, पहले उसको इन्फेरेटी जी, गिल्ड फिलिंग था, कि आपना वराबर ठीक नहीं हो रहा है सेक्स, और बाद में फिर वाइफ ना बोल रही है, तो फिर वाइफ के बारे में उसके ख्याल चालो हो गया, और फिर धिर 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 वो इतने ब आपके साथ मैं आती हूँ और आपके लिए स्टैंड लेती हूँ कि आप चलो अपने इलाज करेंगे आपके सेक्स का, क्योंकि वह बहुत हुशारती उसको लगा कि चालो वहां से हुआ है, तो उसको मैंने सब तपासा उसकी हिस्ट्री पूरी लिया, चालो कहां से हुआ उ उसने पतन करवा लिया, अब उसमें तब से उसको ऐसा लग गया हो, कि अपना अभी जल्ली हो रहा है, और तब से वह मतलब हो गया प्रिसिविटेटिंग फेक्टर, और बाद में उसका जल्ली होने लगा, एक-दो अटेम्ट करने के बाद में, एक-दो इनके बाद में उस और काउंसिलिंग किया है दोनों का, दोनों कैसे एंजॉय कर सकते हैं, कितना लंबे अवधी तक, लंबे समय तक सेक्स कर सकते हैं, या लंबा कितना आप कर सकते हैं, ताकि दोनों को मज़ा आ जाएंगा, या सेक्स करने का टाइम कैसा बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में उन 15-20 दिन के बाद में मेरे पास में हैं बोले काफी इनकी इरिटाबिलिटी शक करने का सब्सक्राइब अभी चले गाए हम सेक्स भी अच्छा एंजॉय कर रहे है और हम बहुत ही खुश है भी तो ऐसे काफी सारे कपल्स होंगे कि जिनको ये वीडियो देखने की जरूद होंग कर दो एंज। कर दो दो एंज।